दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि जब हम बीज से पौधे तैयार करते हैं और बीज लगाते हैं, उसके बाद जब बीज हमारे germinate हो जाते हैं, उसके बाद हमें हमारे इस पॉट को या फिर प्रो ट्रे को जिसमें हमने बीज लगाए हैं और पौधे तैयार कर रहे हैं, उसे कहाँ रखना चाहिए, क्या उसे हम डायरेक्ट सनलाइट में रखें या फिर उसे सीड में रखें। दोस्तों, यदि आप भी gardening करते हैं और स्पेशली आपने अभी gardening शुरू की है तो फिर आपको ये इन्फॉर्मेशन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन हमें इसी चीज़ को लेकर होता है कि बीज लगाने के बाद हम उन्हें कहाँ रखें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं terrace and gardening YouTube channel. यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है दोस्तों, तो इसे SUBSCRIBE कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं जो भी इस तरह का वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आ जाए। देखिए दोस्तों, ये मेरा terrace garden है और यहाँ पे मैंने ढेर सारी वेजिटेबल्स को लगा रखा है और मैं इन वेजिटेबल्स के पौधे अपने गार्डन में ही तैयार करता हूँ, मतलब मैं खुद बीज से पौधे तैयार करता हूँ। आप सामने देख सकते हैं दोस्तों, ये कुछ बैगन के पौधे हैं जो हमने अभी बीज से तैयार किए हैं और इन्हें हमने गर्मी के मौसम में स्पेशली मई के महीने में तैयार किया है। और सामने आप देख सकते हैं तो ये हमने कुछ टमाटर के बीज अभी लगाए थे और ये टमाटर के बीज यहाँ से आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे एक टमाटर ये germinate भी होने लगे हैं और कुछ टमाटर के पौधे निकलकर बाहर भी आ गए हैं। देखिए यहाँ पे ये germinate हो रहा है। तो दोस्तों, जो सबसे बड़ा कंफ्यूजन है वह यह है कि हमें हमारे जो छोटे पौधे हैं, स्पेशली जो पौधे अभी अभी germinate हुए हैं, उन्हें रखना कहाँ है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे, शॉर्ट वीडियो रखेंगे, ज़्यादा इसको लंबा नहीं खींचेंगे। तो सबसे पहली बात कि जब आप बीज लगाते हैं, जैसे मान लीजिए इस गमले में हमने टमाटर के बीज लगाए, अभी कुछ दिन पहले हमने बीज लगाए, इसके बाद आप इसे रख सकते हैं फुल शेड में। इसे आप कब तक फुल शेड में रख सकते हैं? जब तक कि ये सारे टमाटर के बीज, देखिए जैसे ये बीज germinate हो रहा है, ये बीज germinate हो रहा है यहाँ पे, जब तक ये सारे टमाटर के बीज बाहर नहीं निकल आते और पौधे थोड़े-थोड़े हमें दिखने नहीं लगते, तब तक हम इसे फुल शेड में रखेंगे। वहाँ धूप नहीं भी आती तो चलेगा, मतलब अगर वहाँ बिल्कुल भी धूप नहीं आती तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरी बात दोस्तों, जब हमारे बीज निकल आएंगे ऊपर, germinate हो जाएंगे, उनमें से छोटे-छोटे पौधे बाहर आ जाएंगे। जैसे कि आप ये देख सकते हैं, इस प्रो ट्रे में हमने कुछ बैगन के बीज लगाए थे और देखिए जैसे ये पौधे अब निकल के आ गए हैं और इनमें ट्रू लीफ भी आ गई हैं। ट्रू लीफ दोस्तों ये होती हैं, जैसे ये ऊपर का आप पत्ता देख रहे हैं, ये ट्रू लीफ है, मैं आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। तो देखिए ये जो दो पत्ते आप देख रहे हैं, ये दोनों कॉटिलिडन से, मतलब जो बीज है उसी से बने होते हैं, और ये जो है ये ट्रू लीफ होती है। तो जब ट्रू लीफ आने लगती हैं उस समय दोस्तों आपको रखना है इसे सेमी शेड एरिया में। सेमी शेड एरिया का मतलब होता है जैसे कि आप ये जो मेरा एरिया देख रहे हैं, ये सेमी शेड एरिया है। यहाँ पे हल्की धूप भी आती है और बहुत तेज धूप भी नहीं आती है। तेज धूप कैसी होती है दोस्तों, ये देखिए आप सामने देख रहे हैं, ये तेज धूप है और आप यहाँ देख रहे हैं तो ये हल्की छांव में रखे हुए हैं जहाँ पर छनकर सूरज की रोशनी आ रही है। ऊपर मैं आपको दिखा दे रहा हूं तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से ये ग्रीन शेड नेट हमने लगा रखा है और इसके नीचे हमने इन पौधों को रखा है। तो जब बीज हमारे germinate हो गए हैं उसके बाद हम रखेंगे सेमी शेड में। और इसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, जब हमारे बीज थोड़े बड़े हो जाते हैं, दो से तीन पत्ती उसमें हो जाती हैं, और अगर दिन की बात करें तो 10 से 15 दिन के जब वो बीज हो जाते हैं पौधे, तो हम इन्हें रखेंगे हल्की सनलाइट में। जैसे कि आप देख सकते हैं ये धूप आ रही है, तो हम क्या करेंगे कि इस तरह से हमारे जो पॉट हैं उनको इस तरीके से हल्की धूप में रख देंगे और ये धूप यहाँ रहेगी एक से डेढ़ घंटे में, उसके बाद यहाँ छांव आ जाएगी। तो आपको करना क्या है, इसका मेरा मतलब ये था बताने का कि आपको अब आपके पौधों को धूप दिखानी है। जैसे ही आपके पौधे थोड़े बड़े हो जाएं, थोड़े बड़े, बहुत ज़्यादा बड़े आप करेंगे तो पौधे लंबाई में बढ़ जाएंगे इस तरीके से और फिर वो खराब होने लगेंगे। तो जैसे ही पौधे थोड़े बड़े हों आपको एक एक दो दो घंटे की धूप दिखानी है सुबह के टाइम और फिर उसे छांव में रख देना है। ऐसा आपको करना है लगभग एक हफ्ते तक। एक हफ्ते बाद आपके पौधे काफ़ी बड़े हो जाएंगे, मतलब दस दिन बाद आपने जब धूप दिखाना शुरू किया था तो पंद्रह से बीस दिन तक आप दिखाते रहेंगे तो आपके पौधे काफ़ी बड़े हो जाएंगे। और पच्चीस दिन बाद लगभग पौधे इस तरीके से हो जाते हैं। अब आप इन्हें लंबे समय तक धूप में रख सकते हैं, तीन से चार घंटे तक की धूप में ये पौधे नहीं मरेंगे। और इससे अब ये पौधों की प्रोसेस जो है हार्डिंग की प्रोसेस होगी। हार्डिंग मतलब जब हम पौधे को लगाने जाते हैं उसके पहले हम इन्हें प्रॉपर उसी जगह पर रखते हैं जहां हम इसे लगाने वाले हैं, जिससे हमारे पौधे उस माहौल में एडाप्ट हो जाएं। तो ये कुछ तीन बातें थी दोस्तों जो हमें फॉलो करनी होती हैं। यदि आप अपने पौधों को प्रॉपर सनलाइट में नहीं रखेंगे तो आपके पौधे लंबाई में तो बढ़ जाएंगे, लेकिन वो कुछ समय बाद इस तरीके से होके पौधे गिर जाएंगे और फिर वो मर जाएंगे। तो ये समस्या लगभग सभी गार्डनर्स को होती है और सबने ये कभी ना कभी प्रॉब्लम को फेस किया है। इसलिए आपको हमेशा अपने पौधों को समय-समय पर ज़रूरत के हिसाब से सनलाइट में रखना है। और एक बात का ज़रूर ध्यान रखें कि कभी भी पौधों को दिन के पूरे दिन भर की धूप में ना रखें, क्योंकि अगर आप इतनी धूप में स्पेशली गर्मियों के समय में पौधों को रख देंगे तो आपके छोटे पौधे germinate होंगे। जैसे ही छोटे जो, जो बीज हैं germinate होंगे और वह सूख जाएगा उसका जर्मिनेशन, और फिर वो पौधा आगे नहीं बढ़ेगा, आपकी सारी मेहनत वहां पे बर्बाद हो जाएगी। तो दोस्तों इन कुछ तीन बातों का ध्यान रखें और अपने पौधों को जब ज़रूरत हो तब सनलाइट में रखें। तो आपका डाउट यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। यदि इसके बाद भी आपके कोई सवाल हैं कि बीज लगाने के बाद हमें गमले को कहाँ रखना चाहिए, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में उन सवालों को पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके सवालों के जवाब दूं। साथ में जब भी आप बीज से पौधे तैयार करें तो दोस्तों कुछ प्रैक्टिकली रहें, मतलब हर चीज़ को अपने माहौल और अपने क्लाइमेट के हिसाब से करें। ज़रूरी नहीं कि मैं जो बातें बता रहा हूं वही फॉलो करें, क्योंकि पौधा भी एक लिविंग थिंग्स है और उसे भी इंसान की तरह, छोटे बच्चे की तरह अगर आप उसकी केयर करेंगे तो बिल्कुल वह आपके गार्डन में बड़ा होगा और एक बड़ा पेड़ बनेगा जिससे आपको ढेर सारी सब्जियां हार्वेस्ट करने को मिलेंगी। आज का वीडियो दोस्तों आपको कैसा लगा हमें कमेंट्स कर ज़रूर बताएं। साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को दोस्तों लाइक ज़रूर करें। आपका एक लाइक हमें इस तरह के ढेर सारे वीडियो बनाने के लिए प्रोत्साहित करता है। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी gardening.